आयोध्या में राम लला की प्रांट धरिश्टा के बाद पूरे देश भर में खोशी की लेहर चा गई है। जबकि यहां के हिंदू का मानना है कि इस मंदर में राम भगवान, सीता माता और लक्षमन जी वनवास के दौरान कुछ दिनों तक ठहरे थी। इसलिए मंदर हिंदू के लिए गहरी आस्था का केंद्र बन जाता है। आपको यह भी बता दें कि इस मंदर के पास एक कुंड है और इस कुंड को लेकर मानेता है कि भगवान राम ने वनवास के दौरान इस कुंड से पानी पिया था। दोस्तो इसी वज़ा से इस मंदर को भगवान राम कुंड मंदर के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदर को लाल इट से बनाए गया था और इस मंदर में बहुत बड मेला लगता था जहां पर बहुत भीड आती थी और बहुत से भक्त इस मंदिर में भगवान राम के दर्शन करने ही आते थे लेकिन अब ये एक टूरिस प्लेस बनकर रह चुका है देश की विवाजन से पहले इस मंदिर में हिंदू पूजा करने दूर दूर से आते थे लेकि तब जाकर वहां से स्कूल हटाए गया लेकिन फिर भी जादा फरक नहीं आए पाकिस्तान के राम भक्तों ने लंबी लड़ाई की तब जाकर कहीं 2006 के बाद इस मंदिर को खाली किया गया लेकिन अभी भी इस मंदिर में हिंदों को पूजा करने की जादत नहीं है ये एक ट कि राम उनके मंदिर में कब तक आएंगे क्या आप हमें कॉमेंट में बजा सकते हैं कोई ऐसी भविश्यमानी कर सकते हैं जो आगे चल कर सच हो जाए कॉमेंट में हमें जरूर बताएं और वीडियो चलिगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें सुपर गान हिंदी जय हिंद जय भारा